हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल जिसका नाम है piyushmehtasirkiclass। ये चैनल हमने स्टार्ट करा है आपकी लाइफ में आपको सक्सेसफुल बनाने के लिए और आपके हर सोचे हुए ड्रीम को पूरा करने के लिए। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि आपके ड्रीम पूरे हों तो उसके लिए आपको करेज और कॉन्फिडेंस से आगे बढ़ना पड़ेगा, पैशंस के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा और डिसीजन लेना सीखना पड़ेगा। तो कैसे आप मुश्किल समय में अपने आप को बैलेंस रखें, उसके लिए हम कुछ स्टोरीज आपके लिए लाते हैं। तो ऐसी हमारी आज की स्टोरी है जो आपको ये बताएगी कि जैसी आपकी सोच होती है वैसा ही आपको जीवन में मिलता है। तो दोस्तों, इसके पहले हम स्टोरी स्टार्ट करें, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा हो तो अभी आपके स्क्रीन पर नीचे एक रेड बटन दिख रहा है सब्सक्राइब, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, हमारी आज की स्टोरी है कि जो जैसा सोचता है वैसा ही उसको मिलता है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। कहानी एक गांव की है। गर्मी में अचानक से गांव में पानी की कमी हो जाती है और गांव के सभी पानी के स्रोत, सभी तालाब, कुएं सूख जाते हैं। तो गांव वाले जब पानी को तलाश करते हैं तो उनको बहुत दूर जंगल में पानी मिलता है, पर वो इतना दूर रहता है कि उसको ला पाना संभव नहीं होता। तो वो आपस में बैठ के चर्चा करते हैं कि क्या करें। तभी वो सोचते हैं कि एक काम करते हैं, अपन इस गर्मी के लिए अपने गांव को छोड़ देते हैं। जब वो ये सोच रहे होते हैं तभी उधर से एक साधु आता हुआ उनको दिखाई देता है। वो साधु से बोलते हैं कि महाराज, ऐसा लगता है जैसे ईश्वर ने आपको हमारी मदद के लिए भेजा है। तो साधु बोलता है, बताओ तुम्हारी क्या परेशानी है, अगर ईश्वर ने मुझे भेजा होगा तो ज़रूर मदद करूँगा। तो कहते हैं, साहब हमारे गांव में पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया है और हमारे को आप इतना पानी दिलवा दें कि हमारी ये गर्मी निकल जाए। तो साधु कहता है, ठीक है, इतनी शक्ति तो मुझ में है कि मैं तुमको पानी तो दे ही सकता हूँ, पर मेरी कुछ शर्तें रहेगी, अगर आप तैयार हो तो। तो गांव वाले कहते हैं, जी हम सब शर्त मानने को तैयार हैं। तो वो कहता है, ठीक है, आप सब रात होने के बाद में एक बर्तन आपके घर के बाहर रख देना, मैं अपनी शक्ति से उसको पानी से भर दूंगा, पर शर्त ये रहेगी कि आपको पानी का बर्तन अंधेरे में ही अंदर लेना है और आप किसी से भी चर्चा नहीं करेंगे कि क्या हुआ, कौन सा बर्तन हुआ, पानी कैसे भरा, आपको ये सब चीज़ें भूल जाना है। आपको पानी हर रात को मिलता रहेगा एक बर्तन भर के। तो दोस्तों, ये प्रक्रिया चालू हो जाती है और गांव में सबको पानी मिलना प्रारंभ हो जाता है। तभी कुछ दिनों के बाद जो गांव का मुखिया है वो सोचता है कि यार चलो, अपन ये नहीं पूछ सकते कि क्या चल रहा है, पर ये तो पूछ सकते हैं कि पानी पर्याप्त मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो पहले आदमी के पास जाते हैं, उससे पूछते हैं आपको पानी मिल रहा है? तो बोलता है पानी तो साहब इतना कम मिल रहा है कि पीने में भी कम पड़ जाता है।
तो वो आगे जाते हैं, दूसरे से पूछते हैं, वो कहता है मुखिया जी पानी पीने का तो काम चल रहा है लेकिन नहाने का काम नहीं हो पा रहा है। वो कहते हैं ठीक है। फिर वो आगे जाते हैं, तीसरे से पूछते हैं, तो तीसरा आदमी कहता है मुखिया जी पीने का भी मिल रहा है, नहाने का भी मिल रहा है, लेकिन कपड़े धोने के लिए पानी बच नहीं पाता है। तो ऐसे सबकी अलग अलग राय रहती है। एक आदमी के पास जाते हैं, वो कहता है मुखिया जी मेरे तो सारे काम हो रहे हैं और बचा हुआ पानी मैं पौधों को भी दे देता हूँ। तो मुखिया जी बड़े आश्चर्य में हो जाते हैं, बोले यार ये ऐसा कैसे हो रहा है कि किसी को तो इतना पानी मिल रहा है, किसी को कम पानी मिल रहा है। तो वो साधु के पास जाते हैं और उनसे बोलते हैं साहब मेरी एक जिज्ञासा है, अगर आप शांत करना चाहो तो बताऊं। तो बोले कोई बात नहीं मुखिया जी बताइए। तो पूछते हैं कि आप सबको पानी दे रहे हैं लेकिन किसी को कम दे रहे हैं, किसी को ज़्यादा दे रहे हैं, ये कैसा न्याय है? साधु कहता है मैंने तो कहा था मैं तो सबको बर्तन भर के पानी दूंगा, मैं किसी को कम पानी नहीं देता, ईश्वर किसी के लिए कम पानी नहीं भेजता। तो वो कहता लेकिन मैंने पूछा गांव वालों से, सबको पानी पूरा नहीं मिल रहा है, किसी को कम किसी को ज़्यादा मिल रहा है। तो साधु कहता ऐसी बात है तो आपकी शंका भी दूर कर देते हैं। तो साधु कहता आप आज शाम को पाँच बजे सभी लोगों को अपना अपना बर्तन लेके आप मेरी कुटिया पे बुला लो। तो सभी लोगों अपना अपना बर्तन लेके साधु की कुटिया पे आते हैं। तो दोस्तों किसी के पास बाल्टी होती है, किसी के पास सुराई होती है, किसी के पास ड्रम होता है, किसी के पास में कोई दूसरा बर्तन होता है। तो जैसे ही बर्तन की साइज़ देखते हैं तो मुखिया भी सब समझ जाता है और गांव वाले भी समझ जाते हैं। तो दोस्तों होता क्या था, साधु ने तो कहा था वो सबको बर्तन भर के पानी देगा, लेकिन हर आदमी बर्तन की साइज़ अलग अलग लेके घर के बाहर रखता था। जो बाल्टी रखता था उसको बाल्टी भर के पानी मिलता था और जो ड्रम रखता था उसको ड्रम भर के पानी मिलता था। तो दोस्तों कहानी का मोटो यही है कि जैसा हम सोचते हैं और जितना बड़ा हम सोचते हैं अपने लिए, उतना ही ज़्यादा ईश्वर भी प्रयास करता है हमको देने के लिए। अगर हमारी सोच एक बाल्टी भर रह जाएगी तो वो ड्रम जितना पानी हमारी किस्मत में फिर वो ईश्वर नहीं भेजेगा। सो फ्रेंड्स, अब आप मोटो समझ पाए होंगे, बड़ी सोच ही जीवन में आपको बड़ा बनाती है। तो अगर आप कुछ बनना चाहते हैं, सक्सेसफुल बनना चाहते हैं, तो सबसे पहले अपनी सोच को बड़ा करें, उसके बाद लाइफ में आप अपने ड्रीम को देखें और जब भी ड्रीम देखें बड़ा देखें, करेज से आगे बढ़े, कॉन्फिडेंस से आगे बढ़े, आपका ड्रीम डेफिनेटली पूरा होगा। और कभी भी दिक्कत आएगी तो हमारी स्टोरी आपके काम आएगी। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और अगेन रिक्वेस्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.